प्राइम टाइम के स्पॉन्सर हैं स्वागत अदरक लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक।
जर्नलिस्ट को जाने नहीं दिया गया। एक दिन जर्नलिस्ट को एक गाड़ी में बिठाकर एक तमाशे की तरह, जैसा ज़ू में या सर्कस में बंदरों को देखने जाते हैं, उस तरह से सिर्फ दूर से देखने के लिए इजाज़त दी गई।
जी, मुझे मालूम है।
जर्नलिस्ट कैम, कैमरामैन पूरे गाड़ी में ही बैठे हुए और लॉन्ग डिस्टेंस की शूटिंग कर रहे हैं, क्या नजर आएगा?
जी, लेकिन यहाँ बात या करेक्ट है, लेकिन यहाँ बात कुछ और है।
ये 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 धोखा है अवाम के साथ।
वो लोग हमको बता रहे हैं कि सात सौ सात हजार ट्रक्स में जो लेके गए हैं, तो वो ट्रक्स जो लेके गए हैं वो तो कॉर्डन के बाहर से निकल के रोडों पे ही तो गए, और जीडी मेटला में जहां भी लेके गए बोल रहे मुझे नहीं मालूम, तो लेके गए हैं तो क्या वो तो कॉर्डन ऑफ नहीं था, वो तो सीधा मेन रोड से लेके जा रहे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। ठीक।
तो हमने जर्नलिस्ट इतने स्मार्ट है, आधी रात को कुछ भी हुआ तो भी सब उनके नजर में रहता, और सरकार की खुद जिम्मेदारी है कि वो फोटोज दे।
राइट।
किसको कॉन्ट्रैक्ट दिया, सेवन थाउजेंड ट्रक्स आप किसको दिए, फोर थाउजेंड ट्रक्स आप किसको दिए, ये पूरे कागजात कहाँ है?
हम्म। ठीक। ठीक। हम्म।
और एक पिक्चर नहीं है भाई अपनी जर्नलिस्ट के पास, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो मैं एक जो एक दर्द से लेके हुसैन सागर के लिए जो लड़ रही हूँ उसकी पोल्यूशन और एंक्रोचमेंट के खिलाफ, तो मुझे तो ये अंदेशा यही होगा ना कि कहाँ गया भाई, ये तो बाजू में डंप कर दिए होंगे पूरा, हम उतना ही बोल रहे हैं हम, या फिर हमको सफाई।
अच्छा, इसके अलावा इसके अलावा ये एसटीपी के बारे में थोड़ा बताइए।
एसटीपी यानी सुएज ट्रीटमेंट प्लांट। अभी तो ये जो सुएज ट्रीटमेंट प्लांट है इसकी दो चीज अपने को नजर में रखना पड़ेगा।
अच्छा।
जब ये लोग शाह कंसल्टेंसी को मेरी पिटीशन में अभी 2020 दिसंबर में और 2021 जनवरी में स्टेट गवर्नमेंट ने ये बताया इन लोग नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को कि हम लोग जो है लगभग 17 एसटीपीज लगा रहे हैं मूसी नदी के ऊपर और 14 एसटीपीज लगा रहे हैं कुकटपल्ली नाला के ऊपर, क्योंकि हुसैन सागर का पानी अच्छा करने के लिए।
हम्म।
तो हम उनको एक ही बोल रहे हैं कि हर एसटीपी जो है ये लोग आइदर चैनल के अंदर डालते हैं या तालाब के अंदर डालते हैं। और हमको ये बताइए कि अभी प्रेजेंट जो एग्जिस्टिंग एसटीपीज है पूरे, यानी नल्ला चेरुवु उप्पल से, नाचारम से, वो वहां पर रंगधामुनि चेरुवु से लेके और कई कई तालाब दुर्गम चेरुवु में है, हुसैन सागर के अंदर है। हम यही पूछ रहे कि आप हमको ये बताइए कि कौन सी तालाब साफ है आपकी एसटीपी को लेके।
हम्म।
कोई भी तालाब नहीं है। तो ट्रैक रिकॉर्ड क्या है? Track record is that it is not functional properly.
ठीक है। Okay.
तो उसमें आप कुछ ऑल्टरनेटिव्स या नए सुझाव, नए एक्सपर्ट एडवाइस, नए ऑल्टरनेटिव्स। पहली बात, एसटीपी लेक के अंदर आती है, लेक को इंक्रोच करते हुए, और उसके ऊपर से एसटीपी कब यूज कर रहे हैं आप, जबकि वो गलाजत और गंदगी इंडस्ट्री के और सुएज की कई किलोमीटर्स पार कर चुकी है। लेकिन साइंस और अकल और रूल क्या बोल रहा है कि गलाजत ने पाइपों के द्वारा ट्रैवल होना ही नहीं चाहिए, और network वही होना चाहिए जहां पर ये जो, अ, म, घरों की डोमेस्टिक सुएज जो निकल रहा है वो डिसेंट्रलाइज्ड वे में हैंडल होना चाहिए।
हम्म। जहाँ इंडस्ट्री है वहीं होना चाहिए।
तो ये दो भी ये लोग नहीं कर रहे हैं और उसको बहने दे के, बहने दे के पूरी गलाजत करके, और पाइपों की network के लिए तो पूरी आप, आप खुद देखें कि कितने सारे, अ, केव्ड इन हो गए।
हम्म।
हुसैन सागर, अ, रोड्स के ऊपर क्या होता है, वो केव इन हो जाता है।
हम्म।
रोड केव इन कब होता है, जब अंदर आप कई कई पाइपों के लिए खोदते हैं खोदते हैं तो वो क्या होता है, जरा हडल हो जाता है, लूजन हो जाता है सॉइल, तो कई जगह रोड्स अंदर हो जा रहे हैं।
ठीक, ठीक।
तो ये सभी चीज क्या है कि it is about science and advancement of thought and advancement of technology and methodology.
ठीक।
Methodology में क्या है, बहुत सारी एनर्जी को सेव करते हुए, एनवायरनमेंट को सेव करते हुए, इकोनॉमिक, इकोनॉमिकल जो मेथड्स है उसको अडॉप्ट करने के लिए इसको बोलते हैं। और काफी ऑल्टरनेटिव्स है इसके लिए जो कि ये लोग नहीं ले रहे हैं, बल्कि ह्यूज कॉन्ट्रैक्ट्स पे ये लोग जा रहे हैं, विच इज नॉट प्रॉपर और विच इज नॉट. मैं इनको स्टडी की बेसिस जब पूछ रही हूँ, जब डीपीआर पूछा गया तो आज तक वो लोग शाह कंसल्टेंसी की डीपीआर, अ, डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट ना एप्लीकेंट मुझे दिया गया पिटिशनर को, ना एनजीटी ट्रिब्यूनल को दिया गया।
ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब जो नई सेक्रेटरीट बिल्डिंग की जो तामीर हो रही है, क्या ये हुसैन सागर के एफटीएल लिमिट को क्रॉस कर रही है?
हाँ, ये इसके दो चीज है। तो ये लोग ना जब बहुत रिक्वेस्ट किया गया 4 साल, तब उन लोग ने एक ड्राफ्ट एफटीएल बाउंड्री मैप हम लोगों को दिए।
हम्म। हम्म।
तो उस ड्राफ्ट एफटीएल बाउंड्री मैप को हम गूगल अर्थ पे वगैरह हम ड्रॉ करके देखें, उनके कोऑर्डिनेट्स लेके, तो उसमें से दो चीज निकलते हैं।
हम्म। ठीक है।
अगर हम हिस्टोरिकल मैप्स देखें, हिस्टो जैसे आज एक पावर पॉइंट में मैं हिस्टोरिकल मैप बताई थी, अगर हिस्टोरिकल मैप्स हम देखें तो वो बराबर एफटीएल में आएगा।
हम्म।
और अगर आज, आज के ये लोग जो छोटा करके जो मैप हमको बता रहे हैं, तो उस मैप को अगर हम देखें तो ये लोगों की जो, अ, ऑफिशियल, अ, साइट एरिया है सेक्रेटेरिएट का, वो एफटीएल और बफर जोन की बाउंड्री से कट रहा है, यानी उसके अंदर आ रहा है।
ठीक। हम्म। ठीक। ठीक है।
और यहाँ जो तेलंगाना मैट्रिक्स की भी जो बन रही है वो पूरी उनकी दी हुई ऑफिशियल एफटीएल बाउंड्री के अंदर है। और ये सेक्रेटेरिएट की ऑफिशियल मैप जो है वो खुद एफटीएल और बफर जोन से कट रहा है।
ठीक है। ठीक है।
लेकिन बात यह है कि जो एनवायरमेंटल क्लियरेंस जो लेके आए ये लोग, उसकी दो मुख्य मेन पॉइंट्स है, क्योंकि वो वहां पर तामीर हो ही नहीं सकता।
हम्म। हम्म।
क्यों नहीं हो सकता?
हम्म।
क्योंकि रूल्स के मुताबिक जो आज पावर पॉइंट में बताई और जॉइंट कमेटी को भी एनजीटी को मैं दे चुकी हूँ, क्योंकि उसके दो रूल्स को वो के खिलाफ जा रहा है।
ठीक है।
जो एनवायरमेंटल क्लियरेंस अभी तेलंगाना गवर्नमेंट हासिल कर चुकी है और उसकी बुनियाद पे तामीर करने की सोच रही है या कर रहे काम शुरू हो गया, वो कैटेगरी बी के अंडर लिए वो, जब बल्कि ये प्रोजेक्ट कैटेगरी ए के अंडर आता है।
हम्म। ठीक ठीक। हम्म।
कैटेगरी ए में इसलिए आता है क्योंकि रूल के मुताबिक अगर ये बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन, कोई भी बिल्डिंग हो, अगर वो क्रिटिकली पोल्यूटेड स्ट्रेच के 10 किलोमीटर के अंदर है तो वो कैटेगरी ए में आता है।
हम्म।
फॉर एग्जांपल सेक्रेटेरिएट अभी जहां तामीर हो रही है वो मूसी नदी के 5 किलोमीटर के अंदर में है। मूसी नदी जो हैदराबाद में जो बह रहा है वो खास करके अंबरपेट वगैरह के पास पूरी चादरघाट से, वो critically polluted stretch declared by the Central Pollution Control Board.
Hmm.
Okay, तो इसीलिए उसकी पाँच दस किलोमीटर पांच किलोमीटर के अंदर में ये आ रहा है, तो इसीलिए लिहाजा ये वहां पर कैटेगरी बी में नहीं आता है।
हम्म।
दूसरी बात क्या है कि हुसैन सागर को 2011 और काफी सालों से इसको नेशन के, india के वेटलैंड्स इन्वेंटरी में Minister of Environment and Forest उसको डिक्लेयर कर चुके हैं।
हम्म।
तो ये ऑलरेडी वेटलैंड की इन्वेंट्री में है और इसरो और एनआरएसए मैप्स के मुताबिक उसकी 5 किलोमीटर की बफर जोन तय किया गया।
ठीक है।
और ये तो एकदम हुसैन सागर की लखे जो है और एफटीएल से भी जो कट रहा है, ये तो बफर जोन में आता है, ये इको सेंसिटिव जोन में आ चुका है। तो लिहाजा ये दोनों कंडीशंस की वजह से ये प्रोजेक्ट, ये बिल्डिंग प्रोजेक्ट जो है सेक्रेटेरिएट कॉम्प्लेक्स की जो प्रोजेक्ट है वो कैटेगरी ए में गिरता है, कैटेगरी बी में नहीं।
हम्म।
जबकि इन्होंने एनवायरमेंटल क्लियरेंस तामीरात के लिए कैटेगरी बी कहते हुए हासिल कर लिए।
ठीक। हम्म।
कैटेगरी ए के दो कंडीशन शर्तें हैं। कैटेगरी ए ये लोग क्यों कैटेगरी बी को बता के ले लिए, ये मैं बता रही हूँ। कैटेगरी ए में लाते ही क्या होता है, उसकी पब्लिक हियरिंग होनी पड़ती है, यानी पूरे लोकल्स को, पूरे एक्सपर्ट्स को, सबकी पब्लिक हियरिंग होनी पड़ती है।
हम्म।
पब्लिक हियरिंग नहीं किया इन्होंने, इसलिए कैटेगरी बी में डालने से पब्लिक हियरिंग चुक गई इन लोगों को। और एक बात क्या है, कैटेगरी ए में प्रोजेक्ट आते ही उसको एमओईएफ दिल्ली से उनको परमिशन लेना पड़ता है, जबकि इन लोगों ने कैटेगरी बी बता के यहाँ से तेलंगाना पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के अंदर जो एमओएफ की रीजनल ऑफिस है उनके पास से इन लोगों ने परमिशन ले लिए।
ठीक है। हम्म। ठीक है।
तो ये
तो क्या ये परमिशन देने वाली अथॉरिटी इंस्पेक्ट नहीं की एरियाज को, इसके बारे में इसके हकायक जानने की कोशिश नहीं की अप्रूवल देने से पहले?
देखिए, ये सारे चीज उनको मालूम है। और मैं ये भी बताती हूँ कि मैं जॉइंट कमेटी को, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को और सीधे इनको भी, किनको अपनी जो authorities Telangana State Environment Impact Assessment Authority, ये अथॉरिटी जो है इनको भी परमिशन दिए, और Telangana State Environment Assessment Committee, ये दो कमिटीज इनको देते हैं रूल के बराबर।
ठीक है। ठीक है।
तो ये दोनों को भी मैं लिख चुकी हूँ कि आप गलत परमिशन दिए हैं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट क्रिटिकल पॉइंट है, जो भी मैं उनको सीधा उनको ही लिख रही हूँ कि आप गलत दे दिया, आप वापस ले लीजिए क्योंकि ये करेक्ट नहीं है। तो कंसेंट फॉर एस्टेब्लिशमेंट जो होता है, ईसी आने के बाद ईसी आने के बाद consent for establishment Telangana pollution control board को देना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
तो उसमें लास्ट में एक लिखा रहता है कि जिस किसी को इस कंसेंट यानी ये तामीर के लिए जो हम कंसेंट दे रहे हैं उसकी अगर आपको ऑब्जेक्शन है तो आप तेलंगाना पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में एक एपेलेट अथॉरिटी बैठता है और उनके पास जाके आप इसके खिलाफ आप कंप्लेंट दर्ज करा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन अवाम को हैरान हो जाएंगे आप लोग ये बात करके, ये बात मालूम होके कि एपेलेट अथॉरिटी जो कि एक लाजिम चीज है कायम करने की, वो 2015, 16, 17, 2017 से लगालग तेलंगाना गवर्नमेंट को, चीफ मिनिस्टर को बताते जा रहे हैं कि एपेलेट अथॉरिटी यहाँ पर नहीं है, आप फौरन इसको कायम करिए। तो आज तक उसकी कायम नहीं हुई है और पूरी जो कंसेंट फॉर एस्टेब्लिशमेंट बिंदास देते जा रहे हैं, लास्ट में वो कॉलम रखते हुए कि अगर आपको ऑब्जेक्शन है तो आप वहां जाइए एपेलेट अथॉरिटी। एपेलेट अथॉरिटी अभी तक कायम नहीं है, तो हम कहाँ जाना जब को हमको ऑब्जेक्शन है कि ये तामीर नहीं होनी चाहिए क्योंकि हुसैन सागर की और अवाम की बर्बादी है। तो इतनी लफड़ों में, इतनी झूठ और फरेब के साथ ये अवाम के लिए नहीं है सेक्रेटेरिएट, तो ये किसके लिए है?
हम्म, हम्म। ठीक है, ठीक है। बहुत बहुत कीमती मालूमात आपने फराहम की है। अब देखना यह है कि ग्रीन ट्रिब्यूनल क्या फ़ैसला लेता है। आ, हुसैन सागर एक इतनी खूबसूरत जो है वाटर बॉडी है। आ, लोग जो भी हैदराबाद को आते हैं, हैदराबाद से सिकंदराबाद या सिकंदराबाद से हैदराबाद को, उनका गुज़र होता है वहीं से, और उसकी उसकी जो असलियत है, जिस मकसद से वो बनाई गई है, वो काश वो मकसद में पूरे उतर सके और उस मकसद के लिए इस्तेमाल हो। तमाम तर ये इंक्रोचमेंट्स या फिर पोल्यूटेंट्स का बेदरेग जो है बहा देना, ये सारे मामलात रुक कर एक बेहतरीन तालाब में वापस तब्दील हो जाए। इस नेक तमन्ना के साथ मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ। आपसे फिर एक बार बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ हमारे साथ बात करने के लिए। तो नाज़रीन, ये थे Dr. Lubna Sarwath साहबा, ये बता रहे थे किस तरह से हुसैन सागर तालाब में इंक्रोचमेंट्स हो रहे हैं और पोल्यूटेंट्स आ रहे हैं और इनकी जद्दोजहद मुसलसल सालों से चली आ रही है और अगर ये कामयाब हो जाती हैं तो ये इनके लिए इनके कैप में एक फ़ेदर का काम कर सकता है। आइए अब नामवर समाजी जहदकार Dr. Jasween Jairath से हुसैन सागर के बारे में उनके मुशाहिदात और ख़यालात जानने की कोशिश करते हैं।
देखिए, हुसैन सागर की जो बर्बादी है उसके <clears throat> कुछ पहलू मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। एक तो है कि इसको, इसकी जो प्रेजेंट इसका जो वाटर स्प्रेड है, एफटीएल का नाम मैं नहीं ले रही, जो वाटर स्प्रेड है, जहाँ तक मैक्सिमम वाटर स्प्रेड है कि पानी फैलता है, उस जगह को बहुत ज़्यादा ऑलमोस्ट वन फोर्थ मतलब एक चौथाई बच गया है और तीन चौथाई जो है वो उसके ऊपर कब्जा कर लिया गया है। वो ज़मीन, पानी से ज़मीन निकाली गई है। तो स्ट्रेट अवे ये मुद्दा है एनक्रोचमेंट का। और ये पिछले सालों में सब सरकारों की मदद से हुआ है, सरकारों की सहमति से हुआ है और जुडिशरी की अनदेखी से हुआ है। और हमारे सामने ये हुसैन सागर पे ये जुल्म और ये बर्बादी होती रही और हम चुप खड़े देखते रहे। दूसरा मुद्दा है पोल्यूशन का। जो गंदगी हुसैन सागर में आती रही, एक दिन में नहीं आई। ये जो पूरे इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स हैं, जो सीवेज है, <coughs> जो पैखाने की सीवेज है, जो यहाँ पर इसके बैकयार्ड में डंप होती है और वहाँ से ये हुसैन सागर में आती है, ये एक लगातार चलने वाली प्रोसेस है। ये नहीं कि एक दिन में होता है या एक घंटे के लिए होता है या रात के अंधेरे में हो जाता है। ये कंटिन्यूअसली हो रही है हमारी आंखों के सामने, सरकार की आंखों के सामने और पॉलिटिशियंस की आंखों में, सरकारी नुमा, जो सियासती नुमाइंदे हैं उनकी आंखों के सामने ये हो रही है और उसके बारे में कुछ नहीं करा जा रहा। ये चीज जानबूझ के हो रही है, सोच समझ के हो रही है। उसके बाद तीसरी चीज है, तीसरा मुद्दा जो है वो है कि ब्यूटिफिकेशन का, जो सुंदरता एक चीज को बहुत आला बनाने की एफर्ट में जो एक्शंस लिए जा रहे हैं, मतलब जैसे कि झंडा लगा दिया वहां पर, जैसे कि लुम्बिनी मॉल बना दी वहां पर, लुम्बिनी गार्डन बना दिया और, और वहां पे दुकानें खोल दी, वहां पर फूड कोर्ट्स खोल दिए। ये एक एंटरटेनमेंट और एक सुंदर बनाना और ये सब जो तमाशे होते हैं उस सब के लिए आ, गैर कानूनी तरीके से हुसैन सागर के वाटर स्प्रेड के अंदर जो आ, जो कोशिश की जा रही है आ, और मतलब कामयाब है ये कोशिश, ये बर्बादी कामयाब है, वो भी सरकार की और सियासती नुमाइंदों की बैकिंग और रियल एस्टेट लॉबी की इन्वॉल्वमेंट के साथ हो रही है। उनकी, उनके इसमें हिस्सेदारी है, क्योंकि जो रियल एस्टेट का जो मुनाफा होता है वो सब इलेक्शन फंड में डाइवर्ट होके इन सियासती नुमाइंदों की जो, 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 जो कारवां चल रहा है वो बरकरार रहता है। तो रियल एस्टेट लॉबी के फंड्स जो हैं वो इस पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट और कुछ हद तक ब्यूरोक्रेटिक एस्टेब्लिशमेंट को सपोर्ट करते हैं, इसलिए कि वो ऐसे डिसीशंस लें जो कि जो कि रियल एस्टेट सेक्टर को मुनाफा देते हैं और हमारी हमारे तालाबों को, हमारी जो हमें विरासत में मिले हैं उन तालाबों की बर्बादी करके। तो ये कुछ एक्सीडेंट नहीं है, ये कुछ गलती, अनजाने में गलती नहीं हुई है, ये एक जानबूझ के जो पॉलिसीज हैं ये उसका नतीजा है। इसलिए जब हमें ये बताया जाता है कि भाई हम लेक की सफाई कर रहे हैं, इतने पैसे एलोकेट हुए हैं, या हम आ, आ, इसको सुंदर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमारे जैसे एक्टिविस्ट को, जो इंडिपेंडेंट सिविल सोसाइटी के एक्टिविस्ट हैं, हमारा दिल धड़कने लगता है कि ये एक बर्बादी का बर्बादी की की ओर बढ़ रहा है, बर्बादी का एक्शन लिया जा रहा है। तो ये तीन चीज़ें जो हैं, इन चीज़ों पे ध्यान देना ज़रूरी है।
अवाम के लिए सबसे बड़ी सहूलत होगी। अवाम की सहूलत का जो काम करता है वो लाखों करोड़ों की दुआओं में रहता है। तो अगले एपिसोड तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। शब खैर।